और असाम के पूर्वा मुख्य मंत्री शर्वानन चुनवाल जी जिनको आज मेंस्ट्रिम में आकर कार्वी आंगलोंग ख्रेत रके पूरे प्रिकास की जिम्मेदारी लेनी है ऐसे सभी पांच संगठनों के मेरे कार्वी आंगलोंग से आए हुए प्रतिनीदी भाहियो यहाँ पर उपस्तित असाम सरकार के मंत्री गण, विधायक गण, केंद्रिय गुरू सचीव, स्रीमान बल्ला जी, डी आए बी अर्विन सर्मा जी, स्री अक्साई जी, डी जी पी आसाम, चीप सेकरेटरी आसाम, एडिशनल सेकरेटरी नॉर्थ हिस्ट, और उपस्तित अभी को आदमे रदय से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, कि कारवी आंगलोंग शेत्र में बहुत लंबे समय के बाद सांति के यूट की सिरुवात हो ली, जब से नरेंद्र मोदी जी प्रदान मंत्री बने तब से, उनका नॉर्थीस्ट नक्यवल फोकस का इरिया रहा है, परन्तु नॉर्थीस्ट का सरवांगिन विकास और सांत औ और सम्रूद्य नॉर्थीस्ट कैसे बने उनके लिए एक महतवपूर्ण काम का अंग रहा है, और इसी के तहट असाम में सांति हो, आंदोलन ना हो, उग्रवात ना हो, हतियार न चले, घोली न चले, और असाम की सभी आबादी, पूरी की पूरी आबादी, चाहे पहाड पर रहने वाली जन जाती हो, मैदान में रहने वाली जन जाती हो, सहर में रहने वाले लोग हो, या गाह में रहने वाले लोग हो, सभी का सरवांगिन विकास कैसे हो, इस केत्र में मोदी जी के नेत्रूत में बहुत प्रयास हुआ है, साथ साल में, और पहले प कारीकी से देख रहा हूं फॉलो कर रहा हूं कि आज जो हम कारभी आंगलोंक इत्यासिक समझोता जो अभी अभी संपन संपन हुआ 4 सितंबर 2021 ये दिन आसाम और कारभीक शेत्र के इत्यास में सुर्ण मई अक्षरों के साथ निश्चित रूप से लिखा जाएगा क्यूंकि आज पांच से अधीक संगठनों के लगबग 1000 केडर ने हत्यार डालकर मेंस्ट्रिम में आने की सुभवात करी है और उनके पुनवर्सन के लिए असाम सरकार और भारत सरकार पून तया कटिबध और ये नरेंद्र मोधी सरकार की नीती है जो हत्यार छोड़कर आता है उसके साथ आने वाले से भी ज़्यादा विनम्रता से बात्चित करकर जो वो मांगते हैं उससे भी ज्यादा देकर उनको विकास की मुख्यदारा में समाहित करना और यही निति का परिणाम है कि एक के बाद एक के बाद एक सभी जो पुरानी समस्या है नरेंद्र मोदी सरकार को वारिस वार्शाम में मिली थी उसको हम समाप्त करते जा रहे हैं जहां तक कारवियाम लोंग का सवाल है हम लगबग असाम सरकार पांच वर्श में एक हजार करोड उप्या एक शेत्र के विकास के लिए खर्च करेगी प्रती बज़ेट में 200 करोड उप्या बहुत बड़ी बात है आप लोगों के साथ वार्टा शुरू करने से पहले ही आपका था कि हमारा दिल्ली में कोई भवन नहीं है इसका सिलान्यास हुआ था धह्मन जी और सर्वानन जी दोनों थे उस वक्त तब मैंने कहा था कि आप एक बार वार्टा को पट्री पर चड़ाइए यह हमने एक हमारी और से सुरुवात करी और आज आप जाकर देखिए प्रहुन का काम का बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है और कुछी समय में कारभी आंगलोंग से आने वाले भायों बेनों को दि अग्रिमेंट की सभी सर्तों का पालन हमारे ही समय में हम पूरा करते हैं कि हमारा रहों चाहे बोडोलेंट का एग्रिमेंट हो चाहे भू समझोता किया हो चाहे त्रिपूरा के समझोता किया हो चाहे कारभी आंगलों का मैं आप लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आगे के तीन समझोते जो हमने करें हैं इसके असी प्रत्सत से ज़्यादा सर्ते पूरी हो चुकी है और बोडोलेंट में तो लगबग सब पूरा हो चुका है समझोतों में भी परसो ही मैंने रिव्यू किया था लगबग बारा सो लोगों का रहने का पूरा विवस्ता बन चुका है उनको जमी दामन टीट कर दी गई है उनको काड दे दी गए खाने पीने की विवस्ता कर दी है अच्छे स्कूल बनाए जा रहे है और 2020 आते यह पूर से बुरू सरणार्थियों का हम फिर से एक बार रहने की विवस्ता कर देंगे इसी तरह समझोतों में भी सो करोड रूपया देना था उसमें से 40-40 की दो किस्ते हमने दे दी है और लगबग लगबग जीस 88 केडर ने हत्यार डाला था उन्स सबको रिहबिलिटेशन के लिए भी हमने पूरा हमारा वादा था वो पूरा किया है मैं आज पांचो संगठन के जो नेता यहां है उनको और सीम को दोनों को वच्छन देना चाहता हूं भरोशा दिलाना चाहता हूं इस सारी सर्ते हम संताइक किये हुए समय के अंदर ही पूरी करेंगे और लंबा कार्वी अंगलों के लिए सांती और विकास का यूग का शुरुवात होगा ससस्त्र समों के कैडर के पुनरवास के लिए जो प्रावधान किया है उसकी भी पूरी चर्चा मेरी आसाम के मुख्यमंत्री महोदर से हो गई है कार्वी कल्यान परिशत की स्थापना का भी एक मसोदा हमने तैयार कर दिया है और Consolidate Fund of State इसमें जो संसोदन करना है वो अगले ही बजेट सत्र में आसाम सरकार लेकर आएगी इसमें हमारे मन में कोई Confusion नहीं है अधिक वित्तिय विधाई और प्रसासिक सक्तियों देने का जो प्रस्ताव है इसका भी एक खाका लिगल ओपिनेन के लिए घया हुआ है लगबग पीपल्स डेमोक्रिटिक काउंसिल और कार्वी, कार्वी लॉंगरी नौर्थ कचार हिल्स लिबरेशन फ्रंट, कार्वी पीपल्स रिबरेशन टाइगर्स, कुकी लिबरेशन फ्रंट और उनेटिट विपुर्स लिबरेशन आर्मी ये पांचो संगठन के सबी केडर को मेंस्रीम में सन्मान के साथ बसाने की भी योजना तया है लगवग ऑटोनोवस काउंसिल पैकेज के 350 करोड की लागत के 32 प्रकल ओरेडी चालू हो चुके अलग-अलग चरण में है और कारवी दिमासा भवन जैसे मैंने काह था उसका भी काम पूर जोस में चल रहा है और 22 करोड के इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट भी आपके खित्रम में हमने समझोता होने के पहले ही चालू कर दिया है जो समझोते हैं मतलब बारिस समपत होते ही लगबग लगबग पूरे होगे और सेंटर पूल की NLCPR स्कीम के तहट 200 करोड के और 20 प्रोजेक्ट 10-10 करोड की अगरेज का वो भी आज पैसा उसका अबंटित कर दिया गया है दिफू में असम पहाडी मेडिकल कॉलेज और रिसर्च सेंटर का उत्खाटन किया गया है इसका एकडेमिक पहला सत्र भी सुरू हो गया है बागोरी प्रवेस्तान पर परियटक लॉंच के विकास के लिए भी काम लगबग लगबग पूरा हो चुका है दिफू में कैंसर देखभाल केंदर का निर्मान का काम चल रहा है मैं आये था तभी इसका उत्खाटन किया था और आने वाले दिनों में इस सेत्र के संपूर विकास के लिए और मुख्यतवे गाहों के विकास के लिए सभी कदम उठाने के लिए राज्य सरकार और केंदर सरकार दोनों कटीबद है असाम के मुख्य मंत्री यहां बैठे हैं प्रधान मंत्री की निस्त्रा में यह समझोता हो रहा है मैं मानने प्रधान मंत्री जी असाम सरकार और भारत सरकार के ग्रूब व्याक की और से आपको संपोन रूप से भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि आप जो भारत सरकार के साथ, असम सरकार के साथ समझोता किये है ये इस खेतर के सांती और विकास के लिए मुख्य कारण बनने वाला है और समझोते की सारी सर्तों का हम बहुत अच्छे तरीके से समय बद तरीके से पालन करेंगे मैं फिर से एक बार समझोते के लिए बहुत समय से चर्चाए हो रही थी असाम सरकार के अधिकारी भी लगे थे, हैमन जी भी लगे थे, सर्वानन जी के समय में भी काफी काम हुआ, हमारे आई बी की पूरी टीम, डी आई बी के नेतुतों में लगे थी, और गुरू मंत्राले की टीम, अजे भला जी के नेतुतों में लगे थी, मैं सब को भारत सरका कि उवर से रदश से धन्यवाद करता हूं और ये पाथ संगठन के सभी प्रतिनीजियों को विशेश धन्यवाद करकर मेरी बात को समाप करता हूं वंदे मातर हूं